नमस्ते, आज हम mathematics जो सब्जेक्ट है उसके बारे में उसके क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, उसके आंसर देखेंगे। तो ये जो आंसर की है ये है shift 4 की, और जो सेक्शन है सीरीज़ है वो है बी सीरीज। बी सीरीज की ये आंसर की होगी mathematics की। ओके, तो question number 91, in the given figure the lines X Y and M N intersect at point O. Hindi में देखते हैं, हिंदी वाले बच्चे ज़्यादा हैं तो हिंदी वालों को जो हिंदी में पढ़ेंगे तो इंग्लिश वालों को भी समझ में आ जाएगा और हिंदी वालों को भी आ जाएगा, इंग्लिश वालों को भी आ जाएगा और हिंदी वालों को भी आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 91, दिए गए चित्र में रेखाएं एक्स वाई तथा एम एन बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती है। यदि पी ओ वाई 90 डिग्री ए अनुपात बी दो अनुपात तीन तो सी का मान होगा। इस सीरीज में हम केवल डायरेक्ट आंसर देखेंगे और छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट देख लेंगे, बाकी पूरा सोल्व नहीं करेंगे। ओके, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो जल्दी जल्दी अपने आंसर देखते जाएं, ओएमआर शीट में लगाते जाएं। क्वेश्चन नंबर 92, यदि एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं दूसरे त्रिभुज की संगत तीनों भुजाओं के बराबर हो तो दोनों त्रिभुज होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सर्वांगसम। क्वेश्चन नंबर 93, 10 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र से 6 सेंटीमीटर दूरी पर स्थित जीवा की लंबाई होगी। ऑप्शन नंबर डी 16 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 94, यदि किसी समबाहु त्रिभुज का परिमाप 48 सेंटीमीटर हो तो उसका क्षेत्रफल होगा। ऑप्शन नंबर ए 64√3 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 95, यदि एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 10 सेंटीमीटर 24 सेंटीमीटर हो तो उसका परिमाप होगा, उसका परिमाप होगा ऑप्शन नंबर सी 52 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 96, एक कमरा 12 मीटर लंबा, 9 मीटर चौड़ा तथा 8 मीटर ऊंचा है, इसमें बड़ी से बड़ी कितनी लंबी छड़ रखी जा सकती है? तो इसमें आपको डायगोनल निकाल, डायगोनल निकालना है, विकर्ण निकालना है। इसके अंदर विकर्ण की जो है उसका फॉर्मूला होता है root L square plus B square plus H square. तो इसका आंसर आएगा 17 मीटर। क्वेश्चन नंबर 97, सारणीयन का मुख्य उद्देश्य है, जो सारणी बनाते हैं उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए समंकों को उनकी विशेषताओं के आधार पर प्रस्तुत करना, एकदम सही बात है। समंकों को क्रमबद्ध व्यवस्थित रूप में प्रस्तुत करना, सही बात है। ऑप्शन सी जटिल तथ्यों को सरल रूप में प्रस्तुत करना, सही बात है। मतलब तीनों ही ऑप्शन सही है, तो इसका मतलब आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ये सभी। क्वेश्चन नंबर 98, किसी श्रेणी का बहुलक मूल्य होता है, जो बहुलक होता है वो क्या होता है? वो होता है सर्वाधिक बारंबारता मूल्य, most frequency value. Option number B इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 99, एक्स अक्ष पर स्थित बिंदु के निर्देशांक है।
जो एक्स बिंदु है उसके जो निर्देशांक होते हैं उसमें वाई एक्स क्या होता है, जीरो होता है, केवल एक्स एक्स की वैल्यू होती है। तो ऑप्शन नंबर सी ही ऐसा पॉइंट है जिसमें वाई कोऑर्डिनेट जीरो है और एक्स की कुछ वैल्यू है। तो इस 99 क्वेश्चन का आंसर होगा option number C. Question number hundred, एक साधारण वर्ष में तिरपन मंगलवार होने की प्रायिकता है। एक साधारण वर्ष में तिरपन मंगलवार होने की क्या प्रायिकता है? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। जब आप इसको देखोगे तो बावन मंगलवार होने की प्रायिकता एक, उसको तो हटा देंगे, बचा एक, तो एक दिन कितने होते हैं टोटल? सात, एक सप्ताह में, तो एक बटा सात इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक, निम्न में से गणित शिक्षण की सहायक सामग्री है। जो गणित शिक्षण है उसकी सहायक सामग्री क्या होगी? तो नेपियर पट्टिका होती है, लघुगणकीय सारणी सारणी होती है, जो लोग की सारणी होती है वो भी जरूरी होती है, ज्योमेट्री बॉक्स ये भी जरूरी होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 102, निम्न में से कौन सा गणितीय कथन सत्य है? कौन सा गणितीय कथन सत्य है? तो आप इस प्रकार के जो सवाल आते हैं उसमें माइनस भाग ऐसे जो ये दोनों चिन्ह है ये वाले ऑप्शन हट जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए मूल्यांकन बराबर मापन प्लस निर्णय, इसमें प्लस है तो ये इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 103, निम्न में से कौन भारतीय गणितज्ञ नहीं है? ऑप्शन नंबर ए रामानुजन है, ऑप्शन बी ब्रह्मगुप्त, ब्रह्मगुप्त ये भी भारत के ही है, ऑप्शन सी आर्यभट्ट ये भी भारत के ही है, लेकिन ऑप्शन डी पाइथागोरस, ये जो पाइथागोरस जी हैं ये भारत के नहीं हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 104, निम्नलिखित में से कौन सा गणित शिक्षण में संज्ञानात्मक उद्देश्य का एक प्रकार नहीं है? जो संज्ञानात्मक उद्देश्य होते हैं क्या होते हैं? ज्ञान, अवबोध, अनुप्रयोग, ये होते हैं। तो इसका ऑप्शन सी जो है उसमें कौशल नहीं होता है, वो आता है क्रियात्मक पक्ष में। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 105, निम्न में से कौन सी गणित शिक्षण के मूल्यांकन की विधि नहीं है? मतलब ऐसी कौन सी विधि है जिसके माध्यम से गणित शिक्षण में मूल्यांकन नहीं किया जा सकता? तो ऑप्शन नंबर ए से मूल्यांकन होता है, ऑप्शन नंबर बी से भी मूल्यांकन होता है, ऑप्शन नंबर सी से भी मूल्यांकन होता है, ऑप्शन नंबर डी श्रुतिलेख, इससे मूल्यांकन नहीं किया जाता गणित में। क्वेश्चन नंबर 106, गणितीय कथन जिसकी सत्यता सिद्ध कर दी गई है कहलाता है। मतलब ऐसा कौन सा कथन है जिसकी सत्यता को सिद्ध कर दिया जाता है तो उस कथन को क्या कहते हैं? उस कथन को कहते हैं थ्योरम, प्रमेय। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 107, रेखागणित शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य है। रेखागणित शिक्षण क्यों पढ़ाया जाता है, इसका क्या उद्देश्य होता है? इसका पहला ऑप्शन है गणितीय उपकरणों के प्रयोग एवं मापन का ज्ञान कराना, राइट है। ऑप्शन बी छात्रों में रचनात्मक कल्पना शक्ति का विकास करना, एकदम सही है। ऑप्शन नंबर सी छात्रों में वस्तु प्रेषण शक्ति का विकास करना, एकदम राइट आंसर है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर 108, बालक आयत की परिभाषा का प्रत्यय स्मरण कर सकेगा, यह कथन कौन से अधिगम उद्देश्यों को प्रदर्शित करता है? जो आयत की परिभाषा को पुनः स्मरण कर सकेगा तो ये उसके ज्ञान पक्ष को बताता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 109, एक बालक को दिए गए माप के आधार पर त्रिभुज की रचना कर पाता है तो बालक इस गतिविधि द्वारा किस मुख्य उद्देश्य की पूर्ति करता है? बालक उसकी रचना कर लेता है, मतलब उसमें कौशल डेवलप हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 110, प्रखर बुद्धि वाले बालकों में यह गुण नहीं होते, मतलब जो प्रखर बुद्धि वाले बालक होते हैं उसमें कौन से गुण नहीं होते हैं वो हमें बताना है। ऑप्शन ए, ये अधिक जिज्ञासु होते हैं, राइट है। ऑप्शन बी, इनकी रुचि का क्षेत्र व्यापक होता है, राइट है। ऑप्शन सी, ये बालक संवेगात्मक दृष्टि से अस्थायी होते हैं, नहीं, ये संवेगात्मक दृष्टि से स्थायी होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 111, यदि थ्री की power x plus eight plus twenty seven की पावर टू एक्स प्लस वन हो तो एक्स का मान क्या होगा? जब आप इसे पावर वाली इक्वेशन से सोल्व करेंगे तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी एक। क्वेश्चन नंबर 112, यदि x प्लस वाई बराबर सात, x square plus y square बराबर पच्चीस, तो one upon x plus one upon y का क्या मान होगा? तो जब आप इसे सोल्व करेंगे एलसीएम लेकर के एक्स वाई नीचे आएगा एक्स वाई, ऊपर आएगा एक्स प्लस वाई, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू है, एक्स वाई की value x square plus y square plus two x y बराबर एक्स प्लस वाई के होल स्क्वायर वाले फॉर्मूले से निकल जाएगी। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी सात बटे बारह। क्वेश्चन नंबर 113, व्यंजक x cube minus two x plus one का एक गुणनखंड है। गुणनखंड होता है मतलब कि जो गुणनखंड दे रखा है उसको बराबर जीरो करने पर x की वैल्यू जो आती है उसको यदि हम व्यंजक में रखते हैं तो जो टोटल इक्वेशन है उसकी वैल्यू जीरो आ जाए यदि, तो वह एक इसका गुणनखंड है। तो ऑप्शन नंबर ए है x minus one, x minus one को जब जीरो के बराबर रखेंगे तो x बराबर आएगा वन, और x की वैल्यू वन जब हम x cube minus two x plus one समीकरण में रखेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी जीरो, अतः यह एक इसका गुणनखंड होगा। तो option number A question number 113 का सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 114, समीकरण two upon three x minus four plus two upon two x minus six का हल क्या है? तो इसका हल जो है जब आप एलसीएम लेकर के इसे सोल्व करेंगे तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर निकल के आएगा। Question number 115, three root of eight मतलब third root of eight upon root sixteen root hundred upon root forty nine multiply third root of one two five is equal to, जब आप इसे सोल्व करेंगे तो रूट जो एट दे रखा है थर्ड रूट ऑफ एट वो हो जाएगा टू, सिक्सटीन हो जाएगा फोर, हंड्रेड हो जाएगा टेन, फोर्टी नाइन हो जाएगा सेवन, वन टू फाइव हो जाएगा फाइव। इसको आगे जब आप सोल्व करेंगे तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी सात बटे चार। क्वेश्चन नंबर 116, किसी धनराशि का पाँच वर्ष का साधारण ब्याज मूलधन का तीन बटे पाँच हो जाता है तो साधारण ब्याज की क्या दर होगी? तो जो साधारण ब्याज की दर है वो साधारण ब्याज के सिंपल से फॉर्मूले एस आई बराबर P R T upon hundred से हम ज्ञात कर सकते हैं। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा।
Question number one one seven, यदि किसी वस्तु को 560 में बेचने से हुई हानि 720 रुपये में बेचने से हुए लाभ से 50 अधिक हो तो वस्तु का क्रय मूल्य है। जब इस क्वेश्चन को हम सोल्व करेंगे तो आंसर आएगा option number A six six five rupees. Question number one one eight, जो केले सेब का मूल्य तीन केले सेब के मूल्य के बराबर है, ऐसा कुछ सवाल है ये, इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर तीन। तो आप इसे सोल्व करेंगे, एकदम सिंपल सवाल है, आंसर आ जाएगा। Question number one one nine, यदि किसी संख्या के पिचहत्तर प्रतिशत में पिचहत्तर जोड़कर वही संख्या प्राप्त हो जाए तो वह संख्या है, तो वह संख्या होगी तीन सौ। Question number one one sorry one two zero एक सौ बीस, एक गांव की जनसंख्या एक सौ तीस नौ सौ दस है, तो इसमें जब आप सक्सेसिव लगाओगे छः परसेंट का इंक्रीमेंट, पाँच परसेंट का डिक्रीमेंट और चार परसेंट का इंक्रीमेंट, तो तीन वर्ष की पूरी जनसंख्या का आपको पता चल जाएगा। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, वह एक लाख पच्चीस हज़ार।